नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। सनी देओल की चुप 10 शहरों में फ्री में दिखाई जानी थी और 10 मिनट में सारे टिकट खत्म हो गए। आपको बता दें कि इस वक्त सनी देओल की फिल्म चुप को लेकर काफी बज़ बना हुआ है और साथ ही साथ ये एक बहुत ही बेहतरीन ओपनिंग मानी जा रही है, क्योंकि अपकमिंग फिल्म उनकी gadar 2 होने वाली है, जिसे लेकर लोगों में खासा उत्साह या एक बार फिर कहिए बज़ बना हुआ है। इस बीच आपको बता दें कि Bollywood अभिनेता सनी देओल इन दोनों अपनी फिल्म चुप को लेकर काफी ज्यादा चर्चा में बने हुए हैं। इस फिल्म का दिग्गज अभिनेता के फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। फिल्म चुप 23 सितंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होगी, लेकिन रिलीज से पहले चुप के मेकर्स ने फिल्म का इंतजार कर रहे दर्शकों के लिए खास घोषणा की थी। उन्होंने रिलीज से पहले फिल्म को फ्री दिखाने के लिए प्रीव्यू रखा था, यानी इस रिलीज से पहले फिल्म चुप को देश के कई शहरों में फ्री में दिखाया जाएगा, जिसके तहत सनी देओल की इस फिल्म में खास रिकॉर्ड बनाया है। 20 सितंबर को देश के अलग-अलग शहरों में दर्शकों के लिए फिल्म चुप को मुफ्त दिखने, दिखा, देखने की अपनी तरह की पहली घोषणा थी, जिसके बाद रोमांटिक साइको थ्रिलर फिल्म को दर्शकों की जबरदस्त प्रतिक्रिया मिल रही है, क्योंकि बुक माई शो पर इसकी बुकिंग के 10 मिनट बाद ही सारे टिकट बुक हो गए। पहली बार सनी देओल, दुलकर सलमान और पूजा भट्ट स्टारर चुप के निर्माताओं ने अपनी फिल्म को रिलीज से 3 दिन पहले मुफ्त शो का आयोजन किया, जिसमें देश के 10 शहरों में फिल्म चुप का प्रीव्यू किया गया। 20 सितंबर को ही Mumbai, पुणे, अहमदाबाद, दिल्ली, लखनऊ, गुड़गांव, जयपुर, कोलकाता, बेंगलोर और हैदराबाद सहित शहरों के सिनेमा प्रे-, प्रेमियों की से शानदार प्रतिक्रिया मिली। चुप आर बल्कि द्वारा निर्देशित, जो है निर्देशित और राकेश झुंझुनवाला, अनिल नायडू, डॉक्टर जयंतीलाल गड़ा और गौरी शिंदे द्वारा निर्मित है। मूल कहानी आर बल्कि की है। पटकथा और संवाद आर बल्कि समीक्षक से लेखक बने राजा सेन और ऋषि विरमानी द्वारा सहलिखित है। यह फिल्म 23 सितंबर को रिलीज होने के लिए पूरी तरह से तैयार है। आर बल्कि की नई फिल्म आ रही है Chup revenge of the artist. Sunny Deol, Dulquer Salmaan, Pooja Bhatt और श्रेया धनवंतरी जैसे एक्टर फिल्म में काम कर रहे हैं। ये फिल्म 23 सितंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। अनुपम फिल्मों के रिलीज से पहले आपको बता दें कि अमूमन फिल्मों के रिलीज से पहले क्रिटिक्स को दिखाया जाता है ताकि उनकी राय ली जा सके और वो लोग समय पर अपनी समीक्षा छाप सके, जिसके आधार पर जनता फिल्म देखने सिनेमाघरों में जाए। मगर आर बल्कि क्रिटिक के पहले अपनी फिल्म जनता को दिखाने जा रहे हैं, वो भी बिल्कुल फ्री। इसे चुप पब्लिक प्रीव्यू कहा जा रहा है। यह प्रीव्यू 20 सितंबर को ही दिल्ली, Mumbai, कोलकाता, लखनऊ, बेंगलोर और हैदराबाद समेत देश के 10 शहरों में होना है।
उन्नीस सितंबर को बुक माई शो ऐप पर इस प्रीव्यू शो की टिकट बुकिंग शुरू हुई और मात्र 10 मिनट में सारे टिकट बुक हो गए। यह चीज सोशल मीडिया पर भयंकर वायरल हो रही है। ये जो प्रीव्यू है वो अल्टीमेटली एक प्रमोशन स्टंट है, मगर बहुत फायदे का। किसी भी फिल्म को प्रमोट करने के ये क्रिटिक तरीका है जिसे बड़े करियर का आपको बता दें करीने से फिल्म के कंटेंट के लिहाज से प्लान किया गया है। चुप का ट्रेलर फिल्म समीक्षाओं के मर्डर के बारे में बात करता है। एक आदमी है जो उन सभी क्रिटिक को मार रहा है जो फिल्मों को कम स्टार देते हैं या बुरी बताकर खारिज कर देते हैं। कुछ लोग ये काम ईमानदारी से करते हैं, यानी उन्हें फिल्म देखकर जैसा लगता है वो वैसा लिख देते हैं। कुछ लोगों के लिए फिल्म क्रिटिक्स बिजनेस है, वो पैसे लेकर फिल्मों को अच्छा या बुरा बताते हैं। चुप का कलर दोनों में कोई फर्क नहीं करता, ना ही जो है किसी तरीके का कोई फर्क करता दिख रहा होता है। वो उन्हें मारकर उनके शरीर पर स्टार का निशान गोद देता है। फिल्म में गुरुदत्त और उनके फिल्म कागज के फूल के ढेर सारे रेफरेंसेस का इस्तेमाल किया है। सिनेमाटोग्राफी से लेकर सीन और फिल्म की स्टोरी लाइन तक। चुप का किलर इस बात से नाराज है कि कागज के फूल गुरुदत्त की सबसे पर्सनल फिल्म थी। वह फिल्म उन्होंने अपने निजी जीवन के अनुभवों से प्रेरित होकर बनाई थी। क्रिटिक ने इस फिल्म को पसंद नहीं किया, इसी वजह से फिल्म पिट गई। गुरुदत्त डिप्रेशन में चले गए और उसके बाद उन्होंने कभी कोई फिल्म नहीं बनाई। उस किलर को यह लगता है कि फिल्में डायरेक्टर के बच्चे जैसे होते हैं। अगर कोई क्रिटिक उनकी फिल्म को खराब बताता है तो वो उस डायरेक्टर के बच्चे का कत्ल कर रहा है। में वो उसे क्लियर मानते हैं, जबकि उस किलर को ऐसा लगता है कि हमें सिर्फ उस तरह की फिल्में नहीं बनानी चाहिए जो दर्शकों को पसंद है। फिल्म मेकर्स को अच्छी और अलग किस्म की फिल्में बनाकर उनका टेस्ट बेहतर करना चाहिए। चुप डिट्टो यही चीज करती है, वो दर्शकों को असहज महसूस करवाती है और नए तरह का सिनेमा देखने के लिए प्रोत्साहित करती है। कहानी जानने के बाद ये समझना बहुत मुश्किल नहीं है कि चुप के मेकर्स ने फ्रीव्यू वाली स्ट्रैटेजी क्यों अपनाई। यह फिल्म एंटी क्रिटिक है, यानी बहुत सारे क्रिटिक्स को यह फिल्म चुभ सकती है। इसीलिए चुप के मेकर्स नहीं चाहते कि दर्शक समीक्षाओं की राय के प्रभावित होकर फिल्म देखने जाए। दर्शक खुद इस फिल्म को देखे और इसके बारे में अपनी राय कायम करे, फिर वो राय दूसरों के साथ शेयर करे, जिसे वर्ड ऑफ माउथ कहा जाता है। और वर्ड ऑफ माउथ का फायदा कितना ज्यादा होता है वो फिल्म कार्तिकेय 2 के वक्त में आपने जरूर देखा होगा, जब फिल्म को सीधा 60 से सीधा जो आपको बता दें कि पहले 300 और उसके बाद कई हजार स्क्रीन पर जो है डाला गया, क्योंकि उसे वर्ड ऑफ माउथ बहुत अच्छा मिला था, लोग उसे पसंद कर रहे थे और इस फिल्म को ज्यादा से ज्यादा दिखाने की मांग कर रहे थे। और इसी स्ट्रैटेजी को देखते हुए वर्ड ऑफ माउथ बल्कि किसी भी क्रिटिक के प्रीव्यू रिव्यू से बचते हुए कि इससे जनता के ऊपर अफेक्ट ना पड़े या फिर जनता इस रिव्यू को सही मानकर फिल्म ना देखे, फिल्म पे असर पड़े, इस चीज़ को ख़त्म करते हुए सीधा जनता को ही इन्होंने रिमोट कंट्रोल उनके हाथ में दे दिया। फिल्म देखिए और खुद डिसाइड करिए फिल्म कैसी है, और अगर अच्छी लगेगी तो वो जेन्युइनली आगे बढ़ेगी और फिल्म को अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। ऐसे में Brahmastra के टक्कर में फिल्म दिख रही है, 10 मिनट में सारे टिकट बिक जाने और हाउसफुल हो जाना एक बहुत बड़ी बात है और एक नया रिकॉर्ड आप कह सकते हैं कायम है। तो एक इस तरह से आपको बता दें काफ़ी ये ट्रेंड कर रहा है, ये खबर काफ़ी ट्रेंड कर रही है, क्योंकि सनी देओल बहुत कम फिल्में करते हैं, बहुत गिनी चुनी फिल्में करते हैं। ग़दर एक मास्टरपीस था, gadar 2 एक मास्टरपीस होने वाला है और लोग जहां एक तरफ Boycott bollywood ट्रेंड चला रहे हैं तो वहीं लोग कह रहे हैं कि gadar 2 को Boycott मत करिए। क्यों? क्योंकि ये कहानी हमारी है, ये कहानी ऐसी है जिससे हम बहुत पहले से जुड़े हैं और जिससे आज भी देखना और जो है समझना चाहते हैं। और यही कारण है कि gadar 2 को लेकर काफ़ी बज़ बना हुआ है। और एक बार फिर सनी देओल जो है अपने अमीषा पटेल के साथ अपने उस गोल्डन स्क्रीन प्ले को फिर से आप कह सकते हैं कि कायम करते नजर आएंगे। तो इसी बीच चुप के साथ एक बेहतरीन आप कह सकते हैं कि स्टार्ट हो चुकी है, चुप के साथ एक बेहतरीन शुरुआत हो चुकी है और ऐसे में ये बहुत ही ग्रैंड ओपनिंग मानी जा रही है। और आने वाले समय के साथ खासकर 23 सितंबर को जब फिल्म एक्चुअली सिनेमाघरों में रिलीज होगी तो ये बात क्लियर हो जाएगी कि आखिर वर्ड ऑफ माउथ या फिर जो पब्लिक प्रीव्यू का क्या कुछ असर देखने लिए। फिलहाल के लिए फिल्म को लेकर बहुत अच्छे रिस्पॉन्स आ रहे हैं और साथ ही साथ gadar 2 को लेकर लगातार बज़ बना हुआ है। तो आप देख सकते हैं सनी देओल की एक बार वापसी और ये वापसी जो है काफ़ी धमाकेदार धुआंधार वापसी जो है वो कर रही हैं और चुप के साथ एक नई कहानी, एक नई थ्रिलर और एक नई आप कह सकते हैं स्टोरी लाइन के साथ, एक अलग कंसेप्ट के साथ जनता के बीच आए हैं। तो 23 सितंबर को पता चलेगा कि फिल्म को लेकर आखिर जनता की क्या कुछ राय रहती है। फिलहाल के लिए मैंने आपको ये पूरा मामला जो है विस्तार से बताया बताया है, हमने आपको ये फिल्म के बारे में बताया है, फिल्म को क्या रिव्यूज मिल रहे हैं बताया, साथ ही साथ हमने आपको ये भी बताया है कि फिल्म की आखिर कहानी क्या है। ऐसे में आप जाइए फिल्म देखिए और हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको इस फिल्म की कहानी।